नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भी जो आज का वीडियो है और जो प्लांट है वो इतना सुंदर है कि आप उसको कैसे भी लगा सकते हो। छोटे से छोटे गमलों में, डेकोरेशन के लिए, हैंगिंग बास्केट में, छोटे पोट्स में और किसी भी तरह से अगर आपने स्टैंड्स बना रखे हैं घर में, जो अगर उनमें आप पोट रखते हो ना, तो उसके लिए भी ये सबसे बेस्ट प्लांट है। और दोस्तों टाइटल से जैसे आपने देख ही लिया होगा, आज हम बात करेंगे बेबी सनरोज के बारे में। और दोस्तों ये सुकुलेंट फैमिली का प्लांट है। सुकुलेंट मतलब जिसकी पत्तियां, जिसकी स्टेम फ्लैशी होती हैं, जिनको पानी की इतनी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। तो वैसे तो देखो सारे मौसम भर इसको इतने कोई ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, हल्का फुल्का जो हम स्प्रिंकल करते हैं या तीन चार दिन में दे देते हैं। लेकिन अब जैसे गर्मी का मौसम बढ़ता जा रहा है, अब जैसे हम डेली वाटरिंग करते हैं तो इस पर भी वाटरिंग करेंगे, लेकिन इतनी ज़्यादा भर भर के नहीं, क्योंकि दोस्तों जो हमारे सुकुलेंट फैमिली के प्लांट है ना, उनको इतना ज़्यादा पानी पसंद ही नहीं होता, बस एक मॉइस्चर वाला एरिया बना रहे। और वो मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो मेरे प्लांट हैं बेबी सनरोज के, वो जितनी अच्छी ग्रोथ मुझे ये कोको कोयर की बास्केट में नज़र आ रही है ना, आ, तो वो मतलब है सब में अच्छी, वो मैं दिखाऊंगी आपको आ, आगे चल के, लेकिन इसमें मुझे ज़्यादा कुछ अच्छा सा रिजल्ट नज़र आ रहा है। वो इसलिए कि दोस्तों इसमें क्या होता है कि एक तो कोको कोयर की जो बास्केट होती है, पानी उनमें ठहरता नहीं है ज़्यादा देर तक, है ना। और कोको कोयर की जो कोयर्स होती हैं उनमें मॉइस्चर को रिटेन करने की जो ताकत होती है वो और किसी मटेरियल से ज़्यादा होती है। तो एक मॉइस्चर वाला मीडियम भी इनके पास बना रहता है, है ना, काफ़ी देर तक मॉइस्चर बना रहता है। लेकिन इतना मॉइस्चर जितना कि बस इनको ज़रूरत है, इतना भी नहीं कि भर भर के हमने पानी दे दिया, हल्का फुल्का मॉइस्चर जो इन plants को चाहिए बस उतना ही भर इनको चाहिए होता है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि जब आप इस प्लांट को लगाते हो तो आपको कोई इसकी कोई ज़्यादा देखभाल भी नहीं करनी पड़ती, ना ज़्यादा ध्यान देना पड़ता, अपने आप से ही आपकी कटिंग आप थोड़े दिन में देखते हो ग्रो होनी शुरू हो जाती है। अगर आप ज़्यादा पानी दोगे तो देखो गल भी सकती है, लेकिन आप हल्के से मॉइस्ट मीडियम में अगर इसकी कटिंग को लगा देते हो तो इस तरीके से आपकी कटिंग सारी फैल जाएंगी। और ये सारी नई नई ग्रोथ है दोस्तों, क्योंकि पीछे मैंने आपको वीडियो बना के दिखाया था कि मैंने सारी की सारी इसकी जो ब्रांचेस थी वो रिमूव कर दी थी, बस जो अच्छी मुझे हेल्दी ब्रांच लगी थी वही मैंने छोड़ दी थी। और अब ये अच्छा खासा ग्रो करने लग गया है। अगर मेरे पास ग्रो कर रहा है तो इसका मतलब इसका ये ग्रोइंग टाइम चल रहा है ना, तो आप इसकी कटिंग बड़े आराम से लगा सकते हो। कोई भी ऐसा फास्ट रूल नहीं है इसकी कटिंग लगाने में, ना कोई रॉकेट साइंस है। जैसे हम इस टाइम परसलिन या portulaca वगैरह की कटिंग लगा रहे हैं ना, ऐसे ही आपने नीचे के पत्ते हटा के सोइल में इसकी कटिंग को दबा देना है। और इसकी दोस्तों छोटे से छोटी कटिंग भी चल जाएगी, बड़े से बड़ी कटिंग भी चल जाएगी। बस आपने इतना ध्यान देना है, बस उसकी कटिंग में ज़्यादा पानी नहीं डालना। बस यही गलती आप कर देते हो कि आप सोचते हो कि हमने नई कटिंग लगाई है, इसको पानी दे दे, कभी ये सूख जाए। नहीं दोस्तों, जो हमारे सुकुलेंट प्लांट होते हैं ना, उनको इतने ज़्यादा कोई पानी की ज़रूरत नहीं होती। हल्के से मॉइस्ट मीडियम में अगर आप लगा देते हो, पहले से मॉइस्ट मीडियम है, और फिर जैसे आप डेली वाटरिंग करते हो, हल्का सा भी स्प्रिंकल कर देते हो पानी को, बस इतनी सी ही ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर इनको चाहिए होता है। आसपास बस मॉइस्ट एरिया, इनको इतना भर भर के पानी नहीं चाहिए होता। क्योंकि सबसे बड़ी बात दोस्तों, इनका जो रूट सिस्टम होता है वो इतना ज़्यादा डेवलप ही नहीं होता कि उनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत हो। ये सुकुलेंट्स जो है बाहर की तरफ ही ज़्यादा फैलते हैं, इनकी रूट कोई इतनी ज़्यादा फैली हुई नहीं होती कि वो पानी को इकट्ठा करेगी, क्योंकि इसकी स्टेम में, इनकी पत्तियों में ही इतना मॉइस्चर होता है कि इनका काम चल जाता है उससे। तो ये देखो सारी नई नई ग्रोथ है दोस्तों, पीछे मैंने सारे हटा दिए थे, बस इनमें कैलन कोई ही नजर आ रहे थे, लेकिन अब ये देखो खूब अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है। फिर मुझे लगा इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है तो इसका मतलब इसका ग्रोइंग टाइम है ये, खूब बढ़िया। तो आपको इसकी कटिंग जरूर लगानी चाहिए जहां से भी आपको अवेलेबल होती हो। और अगर आपके पास पहले से इसके प्लांट हैं और जो सर्दियों वाले आपके गमले खाली हो गए हों, उनमें भी छोटे-छोटे बास्केट में, छोटे-छोटे पोट्स में आप इसको लगा के और भी ज़्यादा प्लांट बना सकते हो। तो मल्टीप्लाई करना कोई इसको इतना मुश्किल नहीं है। ये देखो सारी मैंने कटाई छटाई कर दी थी, अब ये खूब अच्छे चल रहे हैं। और हैंगिंग बास्केट के लिए दोस्तों परफेक्ट प्लांट है ये, कभी भी नहीं सूखता, कभी नहीं मरता, एवरग्रीन पौधा है। हाँ, सर्दियों में थोड़ी सी इसकी ग्रोथ रुक जाती है, तब हम इसकी हल्की कटाई छटाई कर देते हैं, क्योंकि उस टाइम हमारे पास और भी बहुत प्लांट होते हैं उगाने के लिए, तो इतनी कोई इसकी कमी भी महसूस नहीं होती। लेकिन अब जब garmiyon का मौसम बढ़ रहा है तो इसके प्लांट जो है ग्रो भी कर रहे हैं, फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। और दूसरा जो हमारी हैंगिंग बास्केट खाली हो गई थी सर्दियों के प्लांट से, वो भी अब भरनी शुरू हो गई है। तो बस मेरा तो यही है कि जब भी मैं प्लांट लगाती हूँ दोस्तों, इस तरीके से ही लगाती हूँ कि गर्मी हो सर्दी हो, प्लांट आपके कभी भी गमले से या पोट से ख़त्म ना हो, कभी किसी पे कुछ चलता रहे, कभी किसी पे कुछ चलता रहे। इससे क्या होता है कि आ, प्लांट को भी एक हेल्प मिलती है दूसरे प्लांट के साथ, और दूसरा कि आपको भी बार-बार प्लांट लगाने से छुटकारा मिलता है। अगर आप मिक्स एंड मैच करके प्लांट लगाते हो ना, तो ऐसा नहीं होता कि आपका गमला खाली हो गया, बास्केट खाली होगी, कुछ ना कुछ सर्दी गर्मी का अपने आप से ही सीजनली निकलता रहेगा और आपकी बास्केट जो है हमेशा हरी भरी रहेगी। अब देखो पीछे सर्दियों का मौसम था, कैलन कोई कितने फैले हुए थे, है ना, सारी की सारी बास्केट ये कैलन कोई नहीं भर रखी थी। अब मैंने उनकी कटाई छटाई कर दी है हल्की, और अब ये देखो अब इनका टाइम है तो अब ये अपना फैलने लग रहे हैं, उस टाइम वो खूब फैल रहे थे। तो इस तरीके से क्या होता है कि आपको बार-बार प्लांट भी नहीं लगाना पड़ता, प्लांट को भी एक मॉइस्ट मीडियम मिलता है, उसका साथ भी मिलता है दूसरे प्लांट का। और दूसरा बार-बार भाई आप पौधों के साथ छेड़खानी करने से भी बचते हो। कई बार ऐसा होता है ना, हम छेड़खानी करते हैं, प्लांट कई बार ख़राब भी हो सकते हैं। और ये देखो इस टाइम कितना गर्मी का मौसम चल रहा है, अगर हम इस टाइम कोई भी छेड़खानी करेंगे शायद वो रिजल्ट हमें ना मिले जो कि हमारे पहले से लगे प्लांट में नज़र आ रहा है। अब मान लिया मैं अब इसको दोबारा से उगाती, सारा हटा देती, है ना, तो ये रिजल्ट थोड़ी मिलता। तो इस तरीके से अगर आप plants को मैनेज करके चलते हो तो आपका garden कभी भी plants के बगैर खाली नहीं होगा। और मीडियम वही वही बनाना है भाई आपने जो हम बनाते हैं, हैंगिंग बास्केट में थोड़ा हल्का मीडियम बना लेना, और अगर वैसे गमले रखने हैं तो भाई रिवर सैंड मिला लेना। और बिल्कुल कहीं भी रख दो इसको, मेरे भी धूप में रखे हुए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, ग्रुप में रखे हुए हैं ना इस तरीके से प्लांट, तो इतनी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होती। लेकिन हाँ, आपने अगर सिंगल सिंगल बास्केट टांग रखी है तो आउटडोर ऐसा सा एरिया देख लेना जहाँ ज़्यादा सारी धूप ना आती हो। और भाई ये प्लांट भी मुझे इसमें लगाना है कुछ ना कुछ, तो मैं जो मैंने कनेर की कटिंग तैयार कर रखी है ना, मैं वही लगा दूंगी इसमें अब, और तो मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा क्योंकि उनके लिए भी मुझे जगह चाहिए। और अच्छी खासी रूट बन रही है, आपने भी देख लिया, मैंने कई बार दिखा दिया है ना, काफ़ी सारे वो प्लांट भी तैयार हो रही हैं। तो उस डब्बे में मैं वही सोच रही हूँ एक दो मिक्स करके वही लगा दूँ। तो बस यही छोटी मोटी बातें जो garden में चलती रहती हैं दोस्तों, मुझे तो plants की बातें करनी आती हैं बस। इन्हीं के साथ ही सुबह सुबह <laughs> मेरा टाइम स्पेंड होता है, तभी मैं आपके लिए एक वीडियो बना देती हूँ ताकि आपको भी एक अच्छी खासी नॉलेज हो जाए एक प्लांट के बारे में। और बस आप भी सर्च करो बेबी सन रोज़, अगर आपके पास नहीं है तो बड़े आराम से कटिंग से उग जाते हैं। देखो लगे हुए कितने सुंदर लग रहे हैं ना, अच्छे लग रहे हैं ना। और बस उनको भी कैलन कोई के फूल भी अब झड़ने लग गए, उनको भी काट दूंगी जो थोड़े से मैंने छोड़ रखे थे। और ये देखो कितने अच्छे लग रहे हैं ना देखने में भी। तो आपको ये प्लांट जरूर उगाना चाहिए और देखना फिर कितना अच्छा रिजल्ट आएगा। जिनके लगे हुए हैं उनको तो पता ही है भाई कितना खूबसूरत प्लांट है ये। और इस तरह से भाई बार बार मैं कहती हूँ ग्रुप में प्लांट रखो, ग्रुप में रखो, इसके आप, इससे क्या है ना आपके प्लांट हेल्दी रहेंगे। तो ये देखो अच्छी खासी धूप भी पड़ रही है, फिर भी एकदम फ्रेश है अपने प्लांट। और बस अब विदा लेते हैं सुंदर सुंदर फूलों के साथ। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए प्लांट के साथ। अगर वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर किया करें। Thank you very much.